राजस्थान में 7 सीटों पर उपचुनाव को लेकर कांग्रेस की तैयारी। डोटासरा ने कांग्रेस बोर्ड रूम में बैठक की है। उपचुनाव को लेकर के रणनीति तय नजर आ रही है। वहीं गठबंधन का फैसला पार्टी आलाकमान करेगा, ये डोटासरा की तरफ से साफ किया गया। उन्होंने कहा कि हमारी ओर से सभी सीटों पर तैयारी पूरी है। सभी 7 सीटों पर चुनाव प्रभारी की नियुक्ति की गई है। वहीं दौसा सीट के लिए विधायक रफीक खान और विधायक डूंगरराम गेदर को जिम्मा दिया गया है। वहीं द्रौपदी कोहली और महेंद्र गहलोत को दौसा चुनाव प्रभारी का जिम्मा बनाया गया है। और दौसा सीट पर मुरारीलाल मीणा के सांसद बनने से ये सीट खाली हुई। झुंझुनू सीट पर विधायक हाकम अली, विधायक अमित चाचान की नियुक्ति। वहीं झुंझुनू सीट पर विधायक अनिल शर्मा को चुनाव प्रभारी का जिम्मा दिया गया है। वहीं रामगढ़ सीट पर विधायक रोहित बोहरा, धर्मेंद्र राठौर को प्रभारी नियुक्त किया गया है। रामगढ़ सीट पर विधायक विकास चौधरी, विधायक भूपेंद्र सिंह कुन्नर को जिम्मा दिया गया है। वहीं देवली उनियारा सीट पर सांसद उमेदाराम बेनीवाल को जिम्मा दिया गया। कांग्रेस नेता करण सिंह उचियारदा, महिला नेता राखी गौतम को जिम्मा और पूर्व अध्यक्ष किशन लाल को जिम्मा दिया गया है। वहीं खीवसर सीट पर विधायक पूसाराम गोदारा, जगदीश जांगिड़ को जिम्मा दिया गया है। अभिषेक चौधरी, गजेंद्र सांखला को चुनाव प्रभारी बनाया गया। वहीं सलूम्बर सीट पर पूर्व मंत्री अर्जुन बामनिया, पूर्व विधायक रामलाल मीणा को जिम्मा दिया गया है और प्रमोद सिसोदिया, प्रेम कुमार पाटीदार को जिम्मा दिया गया। 84 में पूर्व मंत्री मांगीलाल गारसिया जो है वो पूर्व विधायक पुष्कर लाल डांगी, विधायक चेतन पटेल, जगदीश श्रीमाली को जिम्मा सौंपा गया। तो ये बड़ी जानकारी है और लगातार बैठकों का सिलसिला भी अब कांग्रेस पार्टी में शुरू हो चुका है।